Hello my dear students, I welcome you all to Amazon Academy. आज बच्चों मैं रे ऑप्टिक्स से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और थोड़ी सी डिफिकल्ट ट्रिक लेकर आया हूँ। टफ क्वेश्चंस, मुश्किल क्वेश्चंस रे ऑप्टिक्स पर बन जाते हैं, जिसमें वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है मीडियम का और रे उस वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीडियम में चलती है। और हम अच्छे से जानते हैं कि रिफ्रैक्शन होने पर रे बेंड करती है। हेंस अगर वेरिएबल लगातार वेरी कर रहा है अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो रे लगातार बेंड करेगी और ऐसा हो जाने की वजह से रे किसी कर्व में चलेगी एंड ऑब्वियसली उस कर्व की इक्वेशन हमसे पूछी जा सकती है। Hence trick to find out the equation of refracted ray when refractive index of medium is variable, right. तो वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, उसमें रे जा रही है और हमें समझना है कि उस रे की क्या इक्वेशन होगी। कई बार एडवांस ने एडवांस में IIT ने क्वेश्चन पूछे हैं और भी दूसरे एग्जाम्स में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पर। तो आइए फटाफट से समझते हैं कि ट्रिक क्या है। तो जो ट्रिक है वो दो चीज़ों को ध्यान में रखना है, बस बहुत ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट ये होने वाला है, उसको ध्यान से समझना। तो हमें जो केसेस मिलेंगे उसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेरिएबल होगा, ठीक। हेंस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या तो वाई कोऑर्डिनेट के साथ वेरी करेगा या एक्स कोऑर्डिनेट के साथ वेरी करेगा, ये दो ही पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, ठीक है जी। तो वो दोनों पॉसिबिलिटीज को मैं एक एक करके अगर देखूं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो म्यू है या एन है, जो भी क्वेश्चन कहे, वो या तो वाई कोऑर्डिनेट का फंक्शन होगा या तो ऐसा कुछ होगा, या फिर refractive index mu x coordinate का फंक्शन होगा, एक्स कोऑर्डिनेट के साथ वेरी करेगा। बस तीसरी कोई पॉसिबिलिटी बन ही नहीं सकती, ये दो पॉसिबिलिटी बन रही है, ठीक। अब ध्यान से समझना, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाई कोऑर्डिनेट का फंक्शन है, जैसे मान लेते हैं कि ये सिचुएशन है कोई, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाई कोऑर्डिनेट का फंक्शन है, तो वाई कोऑर्डिनेट के साथ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लगातार वेरी कर रहा है, ठीक है जी। तो वाई कोऑर्डिनेट के साथ चूंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेरी कर रहा है, तो क्या हम वाई वाई पर dy thickness की एक अगर ऐसी एक स्ट्रिप सोचें, है ना, ऐसी इस मीडियम की अगर हम एक dy thickness की स्ट्रिप सोचें ऐसे, तो क्या ये जो स्ट्रिप है ये तो यूनिफॉर्म, इसके अंदर तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यूनिफॉर्म होगा। हेंस क्या इस पूरे मीडियम को जो वाई कोऑर्डिनेट के साथ वेरी कर रहा है, क्या हम पैरेलल मीडियम्स की तरह सोच सकते हैं, पैरेलल स्लैब्स की तरह सोच सकते हैं। अगर हम इनको पैरेलल स्लैब्स की तरह सोचें तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि अगर मीडियम की बाउंड्रीज पैरेलल हों, अगर मीडियम की बाउंड्रीज पैरेलल हो तो mu into sine theta constant रहता है। अगर मीडियम की बाउंड्री कांस्टेंट हो तो म्यू इंटू साइन थीटा का जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट कांस्टेंट रहता है। ये है पहली ट्रिक जो मैं आपको समझा रहा हूं इस तरह की सिचुएशंस में, है ना भाई। Hence mu sine theta across the boundaries constant रहेगा। तो जैसे जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदलता जाएगा थीटा भी बदलता जाएगा, which will cause the ray to turn. ये हो गई एक बात। दूसरा, अगर मैं y पर dy की स्ट्रिप इस तरह से ले रहा हूं तो जो नॉर्मल बनेंगे वो नॉर्मल कैसे बनेंगे, वो नॉर्मल ऐसे बनेंगे, है ना भाई। तो नॉर्मल ऐसे खींचेंगे, ऐसे बनेंगे। ज्यादातर केस में क्या होगा कि जो रे है वो रे ओरिजिन से एंटर करेगी और ज्यादातर केस में ग्रेज करते हुए एंटर करेगी, है ना भाई। तो नॉर्मल चूंकि इस तरह से बन रहे हैं, तो इस एग्जाम्पल, इसको अगर मैं एग्जाम्पल की तरह रखना चाहूँ तो क्वेश्चन कुछ ऐसा कहेगा कि जो रे है वो रे एंटर कर रही है ऐसे, सच that entry के समय रे ने एंटर किया ऐसे, एंट्री के समय ये जो नेगेटिव वाई एक्सिस है, ये बनी इस पर नॉर्मल, और ये रे इस मीडियम में एंटर करी, और इस मीडियम में एंटर करने, चूंकि वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मीडियम है, ये जो रे है ये रे लगातार मुड़ती चली गई, कुछ इस प्रकार से रे लगातार मुड़ती चली गई ऐसे। ये है रे का पाथ मीडियम के अंदर, ये है हमारी रे का पाथ मीडियम के अंदर, और क्वेश्चन आपसे इसी पाथ की इक्वेशन पूछेगा, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, हम किस तरह से उसको देखेंगे वो समझना। जैसे इस जगह पर अगर मैं एक नॉर्मल खींच दूं तो क्या वो नॉर्मल कुछ इस तरह से खींचेगा? बिल्कुल इस तरह से नॉर्मल खींचेगा। और इस जगह पर that means ये जो एंगल बनेगा, अगर मैं इसको थीटा बोलूं तो क्या एंट्री के समय, एंट्री के समय, एंट्री के समय और इस मोमेंट पर दोनों जगहों पर क्या mu into sine theta will remain constant, वो जो पहली ट्रिक मैंने आपको बताई। तो इधर अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है और यहाँ थीटा कितना है 90 degree, hence one into sine of 90, one into sine of 90 is equal to, यहाँ अगर हम बात करें, यहाँ हम बात करें तो जो भी y का फंक्शन है that into sine of theta, जो भी म्यू का फंक्शन है, अभी मैं उसको म्यू ही लिख दे रहा हूँ, तो mu into sine of theta, ये पहला काम मैंने किया। <clears throat> आपको मेरी बात समझ में आनी चाहिए, ठीक। अच्छा जी, अब मैं दूसरा काम करने वाला हूँ, उसको समझना। अब ये जो कर्व है, है ना, इसको अगर अपन y is equal to f x जैसा सोचें, ये जो कर्व है अगर ये y is equal to f x जैसा है, इसकी इक्वेशन चाहिए अपने को, मान लेते हैं y is equal to f x जैसा है। हेंस किसी भी किसी भी जगह पर अगर मैं इसके स्लोप की बात करूं तो क्या वो slope dy by D x से मिलेगा। और हम अच्छे से जानते हैं कि स्लोप निकालने का एक तरीका और भी है कि आप किसी भी पॉइंट पर टेंजेंट खींचो और पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज में एंगल देख लो, है ना भाई। हेंस मान लेते हैं मैं इसी जगह पर, इसी जगह पर <clears throat> इसी जगह पर अगर एक टेंजेंट खींच देता हूँ, है ना भाई, इसी मोमेंट पर अगर मैं एक इस प्रकार से टेंजेंट खींच देता हूं तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ ये वाला जो एंगल बनेगा, है ना भाई, इस एंगल को अगर हम समझने की कोशिश करें तो क्या आप जान रहे हैं कि ये एंगल होगा 90 माइनस थीटा। देखो ध्यान से, ये थीटा तो वर्टिकली अपोजिट ये वाला एंगल थीटा, तो वाला एंगल कितना 90 minus theta. Hence tan of 90 minus theta would be dy by dx. Hence tan of 90 minus theta, tan of 90 minus of theta would be equal to dy by dx। ये लगी दूसरी बात। Tan 90 minus theta would be cot theta, hence cot theta is dy by dx। First equation से आपको sin theta की वैल्यू y के टर्म्स में मिल रही है, वहां से हम निकालेंगे cot theta, cot theta को यहाँ सब्स्टिट्यूट करेंगे इन टर्म्स ऑफ y, और अब इस इक्वेशन में आपको y और x बस दो ही वेरिएबल दिखाई देंगे, फटाक से इंटीग्रेट करेंगे, आपको y as a function of x आ जाएगा। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? करेक्ट है? तो क्या ट्रिक है, क्या स्टेप्स हैं? दो बातें हैं। पहली बात, mu into sin theta is equal to constant का हम इस्तेमाल करेंगे, that is the first thing. दूसरा दूसरा mu into sin theta is equal to constant से हमें <clears throat> sin theta की किसी जगह पर वैल्यू मिलेगी, और दूसरा किसी भी पॉइंट पर dy by D x जो स्लोप होगा उसको हम tan ऑफ एंगल जो कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ एंटी क्लॉकवाइज सेंस में होगा, उससे उसका जो tan है वो dy by D x के बराबर होगा। इस वाले एग्जाम्पल में अगर म्यू वाई का फंक्शन है, म्यू वाई का फंक्शन है, तो किसी जगह पर अगर एंगल थीटा बन रहा है तो ये वाला एंगल tan 90 minus theta होगा, जिससे जो इक्वेशन बनेगी वो कॉट थीटा बराबर dy by D x की इक्वेशन बनेगी, cot theta is equal to dy by d x की इक्वेशन बनेगी। वहीं अगर म्यू एक्स का फंक्शन होता, जो सेकंड केस है, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक्स का फंक्शन होता है ना, तो अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक्स का फंक्शन होता तो अब हम कैसे इमेजिन करते हैं, एक्स पर डी एक्स ऐसी कोई स्ट्रिप इमेजिन करते हैं, यहाँ पर वाई पर dy करी थी, यहाँ पर एक्स प्लस डी एक्स ऐसी कोई स्ट्रिप इमेजिन करते हैं। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? हेंस नॉर्मल कैसे बनते हैं, नॉर्मल ऐसे बनते हैं, एक्स एक्सिस के पैरेलल ऐसे नॉर्मल बनते हैं। अरे विद में तो नॉर्मल जो बनते हैं वो कुछ इस तरह से बनते हैं। और अब अगर कोई रे ग्रेज करती हुई आ रही है, जैसे वहां मैंने आपको बताया ग्रेज करती हुई रे आएगी, ऐसे ही अगर यहाँ कोई रे ग्रेज करती हुई आ रही है तो रे ग्रेज करती हुई कुछ इस प्रकार से आएगी। अब की बार ऐसे ऐसे नॉर्मल ऐसे बने हैं, और ये जो रे है ये रे फिर इस मीडियम में जाएगी और इस मीडियम में ये रे कुछ इस प्रकार से किसी कर्व में, किसी कर्व्ड ट्रैक में ट्रेवल करेगी, कुछ इस प्रकार से ऐसे कुछ ट्रेवल करेगी। आपको मेरी बात समझ में आनी चाहिए, है ना भाई। और फिर हम वही काम करेंगे किसी जगह पर, किसी स्पॉट पर। अब जैसे इसी जगह पर अगर मैं नॉर्मल खींचूं तो इस जगह पर जब आप नॉर्मल खींचोगे <clears throat> तो इस जगह पर नॉर्मल खींचा ऐसा, ये वाला एंगल बना थीटा। हैंस फर्स्ट इक्वेशन में one into sine pi by two, बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर वन है तो one into sine pi by two is equal to mu into sine theta. एक चीज हुई। अब दूसरी चीज को हमें समझना है, ज्योमेट्री का इस्तेमाल करेंगे। ये वाला एंगल थीटा है तो क्या ये वाला एंगल भी थीटा ही हुआ। यहाँ जो मैंने टेंजेंट खींचा उस टेंजेंट का पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ क्या एंगल बना, टेन थीटा। हेंस क्या tan theta is equal to d y by d x की इक्वेशन यहाँ पर जो बनेगी वो tan theta is equal to d y by d x की इक्वेशन बनेगी। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? फर्स्ट इक्वेशन तो सिमिलर होगी, सेकंड इक्वेशन यहाँ tan theta is equal to d y by d x, क्योंकि यहाँ cot theta is equal to d y by d x की। अगर आपको इतनी बात ऐसा ट्रिक दिमाग में बैठ जाती है और समझ में आ जाती है तो अब कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता है वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का जिसमें इक्वेशन निकालनी हो या इक्वेशन से संबंधित कोई भी चीज निकालनी हो तो वो आप ना कर पाए। ये बिल्कुल शीयर इंपॉसिबल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर वेरिएशंस है ही नहीं, केवल दो ही पॉसिबिलिटीज हैं, या तो वाई का फंक्शन बनेगा या एक्स का फंक्शन बनेगा। दोनों के लिए क्या करना है ये दोनों बातें मैंने आपको समझा दी, दोनों बातें आपको बता दी है। समझ में आ रहा है? आइए अब कुछ एग्जाम्पल्स लेकर देखें <clears throat> कि हम इसको किस तरह से अप्लाई करेंगे। Let us take question number one. तो क्वेश्चन नंबर वन हमसे कह रहा है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेरी कर रहा है कुछ इस प्रकार से, n is equal to h plus k x to the power one by two, ठीक है, and the medium is only present in the first quadrant, the medium is only present in the first quadrant, okay. Obtain the equation of the trajectory of the ray through the origin and almost grazing with the y-axis. Assume that everywhere other than the first quadrant is air, मतलब refractive index everywhere is one, तो everywhere refractive index is one. तो ये जो रे है ये रे ऑलमोस्ट y axis को ग्रेज करती हुई एंटर करी ऐसे ऐसे, and as per the question यहाँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है वन, और फिर ये एक वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीडियम में रे जा रही है ऐसे किसी कर्व पर चल रही है, जैसा क्वेश्चन हमें बता रहा है, ऐसे किसी कर्व पर ये रे ट्रैवल कर रही है ऐसे, ठीक है। तो इतना तो क्वेश्चन हमें खुद ही बता दिया है। हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे, क्या हम चूंकि x के साथ मीडियम वेरी कर रहा है तो क्या हम एक मीडियम की स्ट्रिप इमेजिन करें ऐसी अगर मैं एक मीडियम की स्ट्रिप इमेजिन करूं, बहुत ही छोटी सी x पर dx thickness की अगर मैं एक स्ट्रिप इमेजिन करूं ऐसे, और इस जगह पर अगर मैं नॉर्मल खींचूं तो क्या वो जो नॉर्मल होगा, क्या वो नॉर्मल ऐसे खींचेगा, और ये वाला अगर एंगल थीटा है, है ना भाई, तो क्या टेंजेंट के साथ यहाँ भी ये टेंजेंट हुआ, यहाँ भी जो एंगल बना क्या वो भी हो जाएगा थीटा। वैसे भी हम mu as a function of x में समझ सकते हैं कि <clears throat> tan theta tan theta is equal to d y by d x की इक्वेशन यहाँ पर बनने वाली है। Tan theta is equal to d y by d x की इक्वेशन बनने वाली, और दूसरी दूसरी म्यू इंटू साइन थीटा की, तो बाहर वन और ये एंगल कितना था नॉर्मल के साथ क्या एंगल था 90, hence one into sine of 90 which is one is equal to mu which is under root of h plus k x, under root of h plus k x, under root of h plus k x into sine theta. क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? अब हम क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि साइन थीटा की वैल्यू हमारे पास है, वहां से हम निकालेंगे टेन थीटा। कैसे, उसके लिए हम एक हाइपोथेटिकल राइट एंगल ट्रायंगल बना रहे हैं। मान लेते हैं अगर ये वाला एंगल थीटा है तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी है, one upon under root of कितना, h plus k x, h plus k x. बोलो तो बता सकते हो इसका बेस कितना होगा, इसका बेस हो जाएगा under root of h plus k x minus one. Hence ये जो बेस है ये हो जाएगा under root of h plus k x minus one. Hence tan theta कितना हो जाएगा, one upon under root of h plus k x minus one, वो हो जाएगा यहाँ tan theta is equal to d y by d x. Hence जो मैथमेटिकल इक्वेशन बनेगी वो मैथमेटिकल इक्वेशन होगी tan theta which is one upon under root of h plus k x minus one, h plus k x minus one, I hope it is clear to everyone, is equal to d y by d x. ये इक्वेशन बनेगी, है ना। dx को हम इधर ट्रांसफर कर दें और दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दें और लिमिट लगा दें कहां से कहां, जीरो कॉमा जीरो से एक्स कॉमा वाई। इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है एक्स कॉमा वाई, और इस पॉइंट का क्या कोऑर्डिनेट है, ऑब्वियसली जीरो कॉमा जीरो। तो अगर मैं जीरो जीरो कॉमा जीरो से एक्स कॉमा वाई पर लिमिट लगा दूं और इस इंटीग्रल को सॉल्व कर लूं तो ऑटोमेटिकली मुझे y versus x, that means y as a function of x की एक इक्वेशन आ जाएगी। वही इक्वेशन इस ट्रेजेक्टरी को या इस रे की ट्रेजेक्टरी को रिप्रेजेंट कर रही होगी। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? ठीक, तो इंटीग्रल देखें, इंटीग्रल भी बहुत आसान है। dx divided by dx divided by h plus k x minus of one का इंटीग्रेशन करना है। dx divided by under root of under root of h plus k x minus one, जिसको अपन h minus one plus k x भी लिख सकते हैं, इसको इंटीग्रेट करना है। बता सकते हैं ये इंटीग्रल क्या आएगा, सॉल्व करें अगर इस इंटीग्रल को तो इंटीग्रल क्या आएगा, ये इंटीग्रल आएगा, अगर आप थोड़ा सा इसको सॉल्व करना जानते हैं तो वन बाय के <clears throat> और two times of under root of h minus one plus k x, और इस पर अभी आपको लगानी है लिमिट्स, कहाँ से कहाँ, जीरो से लेके एक्स तक, इस पर आपको लगानी है लिमिट, है ना। तो जब आप लिमिट सब्स्टिट्यूट कर दोगे तो जो आपको मिलेगा टू बाय के, तो टू बाय के तो आ गया बाहर, है ना, और अब लगाओगे लिमिट, अपर लिमिट लगाओगे तो, तो यही आ जाएगा h minus one plus k x या h h minus of one plus k x minus of x को जीरो रख देंगे तो root over h minus one, root over h minus one. अरे विद मी। और राइट हैंड साइड में इधर क्या था, इधर था डी वाई का इंटीग्रल हो चुका था, तो इधर क्या था वाई। हेंस वाई लिमिट लगाने के बाद y is equal to ये सारा खेल चल रहा है, तो y is equal to two by k under root of h plus k x minus one minus of two by k और h minus one to the power one by two. A option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, राइट आंसर है। समझ में आना चाहिए। बिल्कुल मुश्किल इंटीग्रल्स भी नहीं है, जरा भी मुश्किल इंटीग्रल्स नहीं है, एकदम ईजी है। इतना तो आपसे पूछा ही जा सकता है, इसमें कोई ये आप मत समझ जाए मैथमेटिकल हो गया है ज़्यादा, बिल्कुल नहीं हुआ है, है ना, ईजी है एकदम। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर टू को देखिए। तो अभी हमने बात करी थी कि वो ग्रेस करता हुआ एंटर कर रहा है, पर ऐसा हमेशा हो जाए जरूरी नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर टू में जो रे है वो ग्रेस करते हुए नहीं एंटर कर रही है, थर्टी डिग्री के एंगल पर एंटर कर रही है, है ना। तो क्वेश्चन कहता है light ray enters a medium whose refractive index varies along the x axis. तो this is the variation of refractive index with x coordinate. The medium is bounded by the planes x equal to zero, x equal to one and y is equal to zero. तो x इक्वल टू जीरो ये वाला प्लेन हो गया, अच्छा जी x इक्वल टू वन ये प्लेन हो गया and y is equal to zero ये प्लेन हो गया, ठीक ऐसा है। और the ray enters at the origin at an angle of thirty degree. तो क्या यहां भी mu as a function of x है, तो म्यू अगर as a function of x है तो जो नॉर्मल बनेंगे, mu as a function of x है तो स्ट्रिप्स बनेंगी ऐसी, और नॉर्मल कैसे बनेंगे, नॉर्मल बनेंगे एक्स एक्सिस के पैरेलल। हेंस एंटर जिस जिस जहां पर एंटर किया, ये रे एंटर कर रही है तो नॉर्मल जो बना क्या वो नॉर्मल बना ऐसे, और ये जो रे है एंटर करेगी फिर ऐसे इस वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीडियम में चलने वाली है अंदर में, है ना। हेंस पहली ट्रिक क्या है, mu into sine theta is equal to constant. बाहर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है वन, और थर्टी डिग्री कितना है, थीटा नॉट की वैल्यू कितनी है thirty degree. Hence mu into sine theta, sine theta is like one by two, है ना, is equal to, is equal to अंदर में किसी जगह पर mu naught, mu naught into under root of one plus x by four into sine of theta. I hope you are getting my point. Mu naught is one. तो यहां से हमें साइन थीटा की वैल्यू आ गई। और चूंकि x के फंक्शन वाला केस है तो दूसरी इक्वेशन क्या है, दूसरी इक्वेशन है tan theta is equal to, tan theta is equal to d y by d x, tan theta is equal to d y by d x, ये दूसरी इक्वेशन बनेगी। क्या फिर हम वही करें साइन थीटा की मदद से, क्या हम पहले टेन थीटा निकालें, है ना। तो देखो <clears throat> म्यू नॉट को तो मैं वन कर दे रहा हूं और ये root over four plus x हो जाएगा, नीचे में root four which is two, two और टू कैंसिल आउट हो जाएंगे। हेंस साइन थीटा की जो वैल्यू है that will come out to be one divided by under root of four plus x, this is sine theta. और अब अगर अपन राइट एंगल ट्रायंगल, एक इमेजिनरी राइट एंगल ट्रायंगल बना लें, इस एंगल को थीटा बोल दें, तो ये हो गया परपेंडिकुलर और ये हो गया हाइपोटेन्यूज। तो बेस कितना हो गया अंडर रूट ऑफ इसका स्क्वायर माइनस वन का रूट, है ना, which is four plus x minus one which is three plus x का रूट, तो under root three plus x. Hence tan theta कितना, one upon under root of three plus x. तो this tan theta is nothing but one upon under root of three plus x.
Hence dy by dx is equal to 1 upon under root of 3 plus x. मुझे फाइनल फॉर्मेट में इक्वेशन आ रही है, इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। So dy is equal to dx upon under root of 3 plus x integral, integral कहां से कहां, 0 से y, 0 से x, 0 से y, 0 से x. So this is from 0 to y and this is from 0 to x. dx upon under root of 3 plus x is का integral is 2 times of root over 3 plus x. So y is equal to 2 times of root over 3 plus x पर लिमिट लगानी पड़ेगी हमें, तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा under root of 3 plus x minus root 3। कौन सा ऑप्शन है ऐसा? <clears throat> सी ऑप्शन है ऐसा। हैंस राइट आंसर आ जाएगा सी, एकदम आसान है ना। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 3 और लास्ट क्वेश्चन को देखिए। A ray of light travelling in air incident at a grazing angle. Grazing angle मतलब 90 डिग्री पर इंसिडेंट करी on a slab who with variable refractive index of this, तो वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऐसा है, and follows a path as shown. What is the total deviation produced by slab when the ray comes out? तो क्वेश्चन अब की बार आपसे क्वेश्चन ही पूछ रहा है कि क्वेश्चन पूछ रहा है what is the total deviation produced by the ray by the produced by the slab when the ray comes out. तो जब रे यहां से बाहर निकलेगी तो डेविएशन कितना होगा? हम अच्छे से जान रहे हैं कि म्यू साइन थीटा कांस्टेंट है, है ना, hence mu sine theta constant है। तो ये जो रे है, ये अगर रे ग्रेस करते हुए और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाई कोऑर्डिनेट के साथ वेरी कर रहा है, तो ये रे अगर ग्रेस करती हुई ये आई है ऐसे लगभग लगभग अगर ऐसे ही रे ऐसे एंटर करी है, ऐसे ग्रेस करते हुए एंटर करी है और इस मीडियम में ऐसे कर्व में चली और मीडियम फिर हो गया यहाँ खत्म, तो यहाँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर 1 था तो यहाँ भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 होगा, तो क्या ये रे फिर ऐसे ही बाउंड्री को घिसती हुई बाहर चली जाएगी। अब बताओ ये इंसिडेंट रे है और ये इमरजेंट रे है, एंगुलर डेविएशन क्या है? Zero. What is the angular deviation? Angular deviation is zero, hence no deviation at all would be produced. Reason being mu sin theta is equal to constant है, hence वन मीडियम में ग्रेस करती हुई आई तो इधर भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 है, तो इधर भी ग्रेस करती हुई इस मीडियम की बाउंड्री को घिसती हुई रे चली जाएगी। Are you with me? समझ में आती बात? ऐसा है। तो फिर वाइंड अप कर लें, समझ लें जो भी वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के केसेस होंगे जिसमें इक्वेशन या उससे संबंधित कोई भी बात निकालनी होगी वो बहुत आसान है, उसको बहुत आसान ट्रिक की तरह देखें। It is a two step process. पहला step, treat the refractive variable variable refractive index as layers, parallel layers, so that mu sin theta is equal to constant can be used. That is the first thing. And the second thing is geometrically understand tan theta is dy by dx. Slope निकालो, स्लोप को समझने के दो तरीके हैं, geometrically it is tan theta and mathematically it is dy by dx. दोनों को इक्वेट कर दो और ऐसा करने से हम y is a, is a function of x की इक्वेशन बहुत ही आराम से बिना ज्यादा परेशान हुए निकाल सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और संभाल के रखने वाली ट्रिक है, यूजफुल ट्रिक है। उम्मीद करूंगा कि आपको इससे बहुत बहुत फायदा होगा। Thank you very much, happy learning.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.